नमस्कार, आप सभी का AGAINST CORRUPTION 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे suchna ka adhikar adhiniyam 2005 rti act 2005 का पालन बिहार राज्य सूचना आयोग में भी नहीं किया जा रहा है, जो गंभीर विषय है। केवल आयोग के द्वारा वर्तमान पता एवं रिटायर होने पर उसके घर का पता तक पूछा जाता है। जब लेकिन आयोग से rti लगाकर इस संबंध में जानकारी ली जाती है तो बिहार राज्य सूचना के पीआईओ भी सूचना नहीं देते। प्रथम अपील करने के बाद भी कोई सुनवाई भी नहीं हुई है। इस संबंध में आप लोग जानें कि किस प्रकार सूचना आयोग में भी आवेदक को गुमराह किया जाता है तथा उसकी जानकारी मांगने पर ससमय rti act का पालन नहीं किया जाता है। इसलिए हम लोगों को सूचना आयोग में भी rti लगाकर आवश्यक जानकारी अवश्य लेना चाहिए। चलिए, मैं सूचना आयोग में प्रथम अपील दायर किया था, इस संबंध में मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ। प्रथम अपील हेतु सेवा में प्रथम अपीलीय प्राधिकार सह विधि पदाधिकारी। सूचना आयोग के विधि पदाधिकारी प्रथम अपीलीय पदाधिकारी होते हैं। अपना सूचना आयोग का पूरा पता लिखेंगे। महाशय, मैंने प्रपत्र को दिनांक इतना को लोक सूचना पदाधिकारी सूचना आयोग बिहार पटना को आवेदन प्रेषित किया था, लेकिन 30 दिनों के अंदर मुझे कोई सूचना प्रदान नहीं की गई। ससमय कोई निर्णय प्राप्त नहीं होने पर क्षुब्ध हूँ, इस कारण प्रथम अपील दायर कर रही हूँ। यह मैंने अपनी माँ के नाम से लगाया था, इसलिए अपीलकर्ता का नाम, पूरा पता, लोक सूचना पदाधिकारी जिसके विरुद्ध अपील है, नाम लोक सूचना पदाधिकारी, पीआईओ, पता बिहार सूचना आयोग सूचना भवन पटना। अपना अपना सूचना आयोग का पता लिखेंगे। प्रपत्र को समर्पित करने की तिथि 22/9/2022। सूचना का ब्यौरा। पहला, द्वितीय अपील या शिकायतवादों का आदेश डिसीजन जिस प्रक्रिया द्वारा किया जाता है उस उसका प्रमाणित प्रति उपलब्ध कराएं। दूसरा, धारा 18 के तहत दायर शिकायतवाद में शिकायतकर्ता से पीआईओ का नाम एवं वर्तमान पता जिस नियमों आदेशों के तहत पूछा जाता है उसकी प्रमाणित प्रति दी जाए। क्या तीसरा में क्या सूचना आयोग को धारा 18(1 के तहत दायर शिकायतवाद में पीआईओ का नाम व वर्तमान पता संबंधित विभाग कार्यालय से जानने एवं पूछने का अधिकार नहीं है। चौथा, आयोग में दायर शिकायत बाद द्वितीय अपील के निष्पादन करने का प्रावधान अधिकतम कितने दिनों का है। शुल्क, मैं गरीबी रेखा से नीचे वाले परिवार से हूँ, इसलिए मैंने बीपीएल राशन कार्ड संबंधी राशन कार्ड लगा दिया है। अपील दायर करने की अंतिम तिथि 22/11/22 को ही थी।
हस्ताक्षर मैंने यह पंद्रह ग्यारह बाईस को ही प्रथम अपील सूचना आयोग में दायर किया है, लेकिन प्रथम अपील करने के बावजूद भी कोई सूचना नहीं मिल पा रही है। इसलिए हम लोगों को सूचना आयोग में हो रही गड़बड़ी पर भी rti लगाकर उसे उनके नियमों का ज्ञान दिलाना चाहिए तथा अपने अधिकार की रक्षा के लिए सूचना आयोग में भी सूचना अधिकार अधिनियम 2005 के तहत सूचना मांगें तथा अपने संबंधित अभिलेख से भी सूचना मांगें कि आपके अभिलेख में लोक सूचना पदाधिकारी पीआईओ द्वारा क्या प्रतिवेदन दी गई है, क्योंकि लोक सूचना पदाधिकारी के प्रतिवेदन को आवेदक को न तो दिखाया जाता है न उपलब्ध कराया जाता है। ऐसी स्थिति में उस पर आपत्ति या किसी प्रकार का शिकायत करने में आवेदक को परेशानी होती है। इसलिए सूचना आयोग में भी इस प्रकार rti अवश्य लगाएं। जो इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक कर लें तथा इसे अधिक शेयर अधिक शेयर करें, जिससे rti एक्ट में मजबूती आए और भारत में हो रहे भ्रष्टाचार में कोई कमी आए। जय हिंद।